Hi everyone, welcome back to Shine Classes. First of all, good evening to everyone. शुभ संध्या आप सभी को। आ जाइए फ्रेंड्स फटाफट सभी लोग हरी अप। आपकी लिंक जो है टेलीग्राम पर शेयर की जाती है तो आप लोग वहां से तुरंत ज्वाइन हुआ करिए। कभी कभी नोटिफिकेशन का इशू रहता है क्योंकि इतनी सारी क्लास अपलोड होती है तो वो टाइम पे नहीं जाता है, इसीलिए कहती हूँ कि टेलीग्राम को ज्वाइन किए रहा करिए तो वहाँ पर आपको लिंक तुरंत मिल जाएगा और आपकी एक भी क्लास मिस नहीं होगी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बढ़िया होंगे, मस्त रहिए, अच्छे से एंजॉय करिए, पढ़ाई भी करते रहिए अब धीरे धीरे करके, क्योंकि अब आपका समय जो है वो दो महीने बीत चुके हैं और फिर आप जान ही रहे हैं अब आपके पास शेष तीन से चार महीने बचे हुए हैं। अगर मई में हुआ तो दिक्कत हो जाएगी क्योंकि आपका फेब बीत ही रहा है, मार्च और अप्रैल दो महीना बचेगा, और अगर जून तक हुआ तो फिर टाइम है, जैसा भी होगा अपडेट तो मिलेगी। फिलहाल पहले रिज़ल्ट देखेंगे हम लोग, रिज़ल्ट आपका होली के बाद ही आएगा, उम्मीद तो यही है। जैसे भी कोई अपडेट मिलेगी तो आपको बताएंगे। तो जिन बच्चों की बैक लगी हुई है फर्स्ट सेमेस्टर में, अब वो थोड़ा उन सब्जेक्ट को भी देखना शुरू कर दीजिए। मैथ में लगी हो तो जिस भी सब्जेक्ट में जिनकी बैक लगी है उन सब्जेक्ट को भी देखना बीच बीच में शुरू करिए, ज़रूरी से ज़रूरी, क्योंकि आपका ये एग्ज़ाम ज़रूरी नहीं कि साथ में ही हो। अगर बहुत लेट नहीं करना है ना, क्योंकि बहुत देर हो जाएगी तो दिक्कत बढ़ेगी। तो जैसा भी होगा पता तो चलेगा ही, ये मत सोचिए। अगर साथ हो जाएगा, मान लीजिए साथ में होता है, तब भी आपके लिए दिक्कत बढ़ने वाली है, क्योंकि आप थर्ड का पढ़ोगे कि फर्स्ट का पढ़ोगे, क्या क्या करोगे। और अगर अलग अलग होता है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि आप आराम से वक्त दे पाएँ। तो उन विषयों पे भी अब गौर फरमाना शुरू करिए जिन पे आपकी बैक लगी हुई है, वो भी तो आपको क्लियर आउट करना है। तो ध्यान रखिए, थोड़ा सा अभी वक्त है तो उन पे भी नज़र करिए। जिस सब्जेक्ट में जिसकी बैक लगी है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, मैंने पढ़ाया है, तो वो अपना कांटेक्ट करिए और देखना शुरू करिए, ताकि आपका वो जो दिक्कत एक वाला है वो आपका निकल जाए। ठीक है, चलिए आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। मैं यहाँ पर आपके साथ आज social-science का एक नया टॉपिक शेयर करने वाली हूँ, जो कि दूसरे चैप्टर में ही दिया गया है आपका। आपको जो टॉपिक मैं आज डिटेल में डिस्कस करेंगे वो आपको बताना चाहती हूँ, कर्नाटक के युद्ध से संबंधित बातें हैं कि क्या है। कर्नाटक के तीन युद्ध है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, तीनों पर चर्चा करेंगे। फिलहाल आज के लिए एक ही करेंगे, जैसा भी हो पाएगा, और आपको तीनों पर फुल डिटेल डिस्कस मिलेगा, क्लास मिलेगी, हर एक चीज़ समझाया जाएगा ताकि आप अच्छे से कर लें, और पीडीएफ भी टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो इस वक्त आप जुड़े हैं Shaliniclasses साथ। आपको मुझे उम्मीद है कि कोई टॉपिक फंसेगा नहीं, आपको हर एक जितने महत्वपूर्ण टॉपिक है वो मैं आपसे शेयर करूंगी, हर एक पॉइंट को क्लियर आपसे बताऊंगी। बस आपको डेली टाइम पर आके क्लास को अटेंड करना है। लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल भी ना भूलें। सात बजे मैं आपकी क्लास एक क्लास लूँगी, जो कि सात से लेकर आधे घंटे की साढ़े सात तक होगी। दूसरी क्लास मैं आपसे आठ बजे फिर मिलूंगी, जो कि आपकी वो भी आधे घंटे की ही क्लास होगी। ये दो क्लास आपकी रेगुलर रेगुलरिटी के साथ चलाने की पूरी कोशिश रहेगी। और रात को नौ बजे आपकी यूपी टेट की क्लास भी मैंने स्टार्ट की हुई थी, तो उस पर भी हम कंटिन्यू कार्य अब जल्दी ही स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, तो ये तीन क्लास आपके लिए महत्वपूर्ण इस चैनल पर डेली अपलोड होगी, डेली आपको मिलेगी। टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे, तीनों की लिंक आपको तुरंत मिल जाएगी और सारे बच्चों के साथ आप भी आकर क्लास ले लेंगे।
चलिए फिर शुरुआत करते हैं। I hope सब आ भी गए होंगे तब तक के लिए। लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, कोई प्रॉब्लम होती तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, आइए टाइम पर क्लास अटेंड करिए। चलिए देखते हैं क्या है आज का जो पहला टॉपिक है, मेजर टॉपिक है जिसमें हम डिस्कस करेंगे वो है कर्नाटक के युद्ध के कारण जानेंगे, उनके महत्व और परिणाम से संबंधित कुछ बातें हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे, जो कि प्रश्न हमारे एग्जाम में हमसे पूछे जाएंगे। चलिए पहले कुछ बातें जान लेते हैं कि तब हम पूरे युद्ध के अच्छे समझ पाएंगे है क्या, एक्चुअल में हुआ क्या था। कर्नाटक से आपको क्या समझ में आ रहा है, एक राज्य है जो हम हम राज्य से समझ रहे हैं, ठीक है। आइए, कर्नाटक अपनी धन संपदा के लिए प्रसिद्ध था। कर्नाटक के पास जितनी वेल्थ थी उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ था। दिल्ली के सैयद बंधुओं के प्रभाव से मुगल सम्राट ने मराठों को कर्नाटक के चौथ वसूल करने के अधिकार दे दिए थे, ठीक है। ये एक प्रथा थी, ठीक है, ध्यान रखना। दिल्ली के सैयद बंधुओं के प्रभाव से मुगल सम्राट ने मराठों को, मुगल सम्राट ने मतलब मराठा लोग थे उनको कर्नाटक से चौथ वसूल करने का अधिकार दे दिया था, ठीक है। बात अभी सिर्फ सुनना। उसके बाद है, जब मराठाओं ने कर्नाटक के नवाब दोस्त अली से, जब कर्ना मराठाओं ने कर्नाटक के नवाब, कर्नाटक के नवाब कौन थे, उनका नाम था दोस्त अली, दोस्त अली से चौथ की धनराशि मांगी तो उसने यह धनराशि नहीं दी। तो मराठों ने 1740 में कर्नाटक पर आक्रमण करके नवाब दोस्त अली को परास्त कर दिया था। अभी इतनी बात आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं, आप देख रहे हैं कि क्या रीजन था और कैसे ये दोस्त मतलब कैसे ये युद्ध का एक आक्रमण का रूप ले लिया, एक छोटी सी घटना। इतनी जब बात आपने यहाँ तक पढ़ी तो क्या समझ में आया? देखो, मैं पहले तो ये बताना चाहती हूँ कि चौथ क्या था, जिन्हें बहुत सारे लोग को नहीं पता होगा, मुझे मालूम है। चौथ वसूल ये कह सकते हैं कि सत्रहवीं अठारहवीं सदी का टाइम ड्यूरेशन चल रहा था और उस समय एक चौथाई राजस्व प्राप्ति को कहा जाता था। जो पूरा आपका हिस्सा जितना आप राजस्व होता था जो हर एक राज्य का, उसका एक चौथाई हिस्सा, या भारत में कह सकते हैं कि प्रत्येक ज़िले में राजवंश प्राप्ति और जो वास्तविक संग्राहक थे वहाँ पर ये सिस्टम को एक प्रकार से कर था, टैक्स वसूल था, ठीक है, कुछ और नहीं था कि आपको अपने हिस्से में से एक चौथाई जो है जमा करना पड़ता था, अपने राजकोष का एक चौथाई हिस्सा आपको वहाँ पर लगान के तौर पर, कर के तौर पर देना पड़ता था, जो कि सारे राज्य जैसे कोई चीज़ लागू होती तो सब तो मानते नहीं हैं। तो ये कह सकते हैं कि एक ज़िले के राजस्व मांग का एक चौथाई हिस्सा जहाँ से मराठा ने मार्ग और अधिपत्य के अधिकार पर दावा किया था, वो ये कार्यक्रम था चौथ वसूल, जिसकी वजह से हर जगह इनकी कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा इनको जो है दिक्कत भी हो गई, लोग देते नहीं थे, लड़ाई इनकी हर जगह से बढ़ गई थी। तो यही है चौथ वसूल या चौथ कर, आपको अलग-अलग तरीके से मतलब है वही चीज़ देखने को मिल सकता है। आपको अपने हिस्से का, अपने राजस्व का जो आपका कमाई होती है जो भी था उसका आपको एक चौथाई हिस्सा देना पड़ता था।
तो यही चीज़ यहाँ पर दिल्ली के सैयद बंधुओं के प्रभाव से मुगल सम्राट ने जब मराठा से कर्नाटक से चौथ वसूल करने का अधिकार उनको दे दिया था, तो ये उस समय कर्नाटक के नवाब दोस्त अली थे और चौथ की जो धनराशि थी, जितना चौथ बन रहा था, उसको देने के लिए मना कर दिया। और जब इन्होंने मना कर दिया तो जो समय चल रहा था वो 1740 का आसपास का समय था और आक्रमण करके परास्त कर दिया था। किसको? दोस्त अली को। किसने? मराठाओं ने। दोस्त अली की मृत्यु के पश्चात मराठा ने दोस्त अली के पुत्र सफदर अली को कर्नाटक का नवाब मानकर उसको उससे संधि कर ली। अब जब पिता मर गया तो पिता के बाद जो बेटा था, बेटे को गद्दी में उसका सम्राट बैठा दिया और बैठाने के बाद उससे संधि कर ली, उससे मित्रता कर ली और उसने मराठा को एक करोड़ रुपए देने का वचन किया था। उसने जब पिता ने जो चीज़ नहीं की, फिर बेटा हो सकता है डर गया होगा या जो भी रहा होगा, तो बेटे ने एक करोड़ देने का उस समय वादा किया था। किंतु इस बीच मुर्ताज अली और सफदर अली सफदर अली का वध कर स्वयं नवाब बन बैठा। अब इसमें क्या हुआ था कि उनका जो उनके एक खानोबजी कहते हैं ऐसे कोई था, वो बंदे ने वही है कि देना नहीं चाहा, क्योंकि जब बाप मर गया तो वो तो सारे लोग को रहता ना गद्दी गद्दी चाहिए, तो उन्होंने जो है उसका वध कर दिया और वहाँ पर खुद जाके नवाब बैठ गया। बेटा भी मर गया, ठीक है, बाप भी मर गया, बेटा भी। तत्पश्चात मराठाओं ने चिन्नापल्ली चिन्नापल्ली पर आक्रमण कर वहां के शासक चादर चांदा शाह को परास्त कर दिया। अलग जगह पर फिर जाके ये युद्ध किया और वहां पे हराए और उसे बंदी बना लिया। हैदराबाद का निज़ाम इन घटनाओं से रुष्ट हो गया था। जो ये सारी कंडीशन हो रही थी, जो परिस्थितियां चल रही थी, मार काट एक कर को लेके, कुछ वसूली को लेकर, ठीक है, उगाही को लेकर ये जब जो कार्यक्रम हो रहे थे, इससे बहुत सारे और भी लोग को बात तो फैली रही थी, तो बहुत रुष्ट हुआ क्योंकि दक्षिण का मुगल सूबेदार होने के नाते कर्नाटक उसके राज्य का एक प्रांत था। उसको दिक्कत इसी बात की हुई क्योंकि वो बड़ा सा सूबेदार था और उसका जो कर्नाटक में ये सारी चीज़ें हुई वो वहाँ का एक प्रांत आया था, जिसकी वजह से उसको काफ़ी दुख हुआ था। इसलिए निज़ाम ने सफदर अली के अल्प अल्पायु पुत्र सईद मोहम्मद को कर्नाटक का नवाब घोषित कर अनरुद्दीन को उसके संरक्षक नियुक्त कर दिया गया। देखो, पहले तो अचानक बाप की मृत्यु हो गई, ठीक है, सैयद अली की, जो कर्ण मराठाओं ने की। अब ये जब हुआ तो बाप मर गया तो उस पर जाके जो है सफदर अली बैठा। अब ये सफदर अली जो यहाँ पर जाके बैठा, फिर उसके बाद उसी का एक खानोबजी था, वो उसने उसको मार दिया। मार देने के बाद क्या हुआ कि जब वो मर गया तो वो उनके साथ जितनी भी तालमेल हुए थे कि एक करोड़ रुपए देंगे, वो बात मुकर गया, क्योंकि उसको लगा कि ये चला पाएगा नहीं, हम उसको मार के बैठ जाएंगे और हम इनको एक भी रुपए देंगे नहीं। तो ये बात खराब हो गई। तब ये जाके दूसरे का आक्रमण किए तो वहाँ का जो मेन सूबेदार था, जिसके अंदर ये छोटे छोटे गढ़ आते थे, उसको गुस्सा मतलब वो रुष्ट हो गया कि यार ये देखो मतलब का एक छोटे से वसूल के लिए ऐसा कर रहे हैं। और फिर मुगलों ने इनको, मुगल देखो कितने चालाक थे, मुगल बहुत चालाक थे। मुगल ये हक जो है मराठाओं को मुगलों ने दिया, मुगल खुद नहीं कर सकते, लेकिन नहीं, अपना दिमाग नहीं लगाया, अपनी सेना नहीं मरी, अपना नहीं मरे, दूसरों को मरवाया, हिंदुओं को मरवाया। तो ये चीज़ आप देख सकते हो कि मुगलों ने ये चीज़ उनको दे दी और उसके बाद फिर ये वहाँ पे गए, उनसे हुआ। अब आगे जब बात बढ़ गई तो निज़ाम ने फिर क्या किया, निज़ाम साहब ने क्या किया कि जो सफदर अली का बेटा था, बहुत छोटा था, सैयद मोहम्मद को जो है कर्नाटक का नवाब घोषित कर दिया था। बहुत छोटी ही आयु में, क्योंकि वो उनका बेटा था, पीढ़ी दर पीढ़ी कार्यक्रम चल रहा था। फिर पहले दादा मरा, फिर पिता मरा, फिर अब पोते को ले जाकर वहाँ पे बैठा दिया और उसका अवरुद्दीन नामक एक संरक्षक नियुक्त कर दिया गया कि ये इनके संरक्षक रहेंगे। अल्प अवधि में ही अवरुद्दीन ने बालक सैयद मोहम्मद का वध कर दिया। अब आप देख रहे हैं, ये देखिए क्या क्या घटनाएं हो रही हैं। जब अल्प अवधि में, मतलब बहुत थोड़े ही समय में, बहुत कम शॉर्ट ड्यूरेशन में, अनवरुद्दीन जिसको निज़ाम ने उसका संरक्षक बताया था, ने उसी बालक सैयद सईद मोहम्मद का वध कर दिया। वो तो इतना बड़ा राक्षस था कि उस बच्चे को मार डाला और स्वयं कर्नाटक का नवाब बन गया। इतनी गद्दी प्यारी थी, इतनी गद्दी वहाँ पर सस्ती थी, कह सकते हैं कि एक के बाद एक काटते गए और वहाँ पर स्वयं उसका नवाब बन गया। निज़ाम ने उसे मान्यता दे दी। फिर निज़ाम ने भी अपनी क्या ही कर सकता है, और उसको फिर जब मर गया, चीज़ें हट गई, तो उसको वहाँ पर मान्यता दे दी कि हाँ चलो ठीक है, जो भी हुआ क्या ही कर सकते हैं। आगे क्या हुआ ये देखो, किंतु कर्नाटक के वास्तविक नवाब दोस्त अली के वंशज अनवरुद्दीन का घोर विरोध कर रहे थे। अनवरुद्दीन उनकी वंश का नहीं था, वो उनका संरक्षक था। तो जो जनता होती है, जो और परिवारगण होते हैं, औरतें भी होती हैं, बहुत कुछ, तो भाई जब जब खून की परंपरा चल रही, जो वंश परंपरा चल रही, उसी में से कोई बैठेगा तो मंजूर है, लेकिन अगर कोई संरक्षक जाके ऐसे मंत्रिमंडल का जाके ऐसे बैठ जाए तो वो सबको गवारा नहीं था। तो जब अनवरुद्दीन को वहाँ पर नवाब बनाया गया था, तब सारे लोग और जो वंशज के लोग थे वो काफ़ी विरोध करने लगे। इस प्रकार कर्नाटक में राजनीति जो है वो अस्त व्यस्त, जो पॉलिटिकल चीज़ें थी वो पूरी तहस नहस हो चुकी थी, कोई कंट्रोलिंग पावर नहीं थी, कोई नवाब नहीं था, जो नवाब बना उसको कोई मान नहीं रहा था। तो ये एक कह सकते हैं कि अस्थिरता की चरम सीमा पर थी, जो पूरा खत्म होना था, विनाश होना था, पतन होना था। कर्नाटक का नवाब, मराठे और निज़ाम राजनीतिक सत्ता प्राप्ति के लिए परस्पर प्रतिद्वंदी थे। कर्नाटक के नवाब को ले लो, मराठाओं को ले लो, निज़ाम को ले लो, ये अपनी राजनीतिक सत्ता को बढ़ाने के लिए और जो है कब्जा करने के लिए, अपने नाम को फैलाने के लिए, अपना वर्चस्व बढ़ाने के लिए, दबदबा लेने के लिए, डर फैलाने के लिए, वहम करने के लिए, मारपीट के लिए, लूटपाट के लिए, हर चीज़ के लिए एकदम आगे रहना चाहते तो एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बन गए थे। ब्रिटिश और फ्रेंच कंपनी ने इस कर्नाटक की इस दुर्दशा का लाभ उठाया और कर्नाटक में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया।
और उस समय ब्रिटिश तो आए हुए जो उससे पहले ही आ चुके थे। अब वो ये सारी कंडीशन देख के मन ही मन उनके लड्डू फूट रहा था। वो पूरी कहानी को बड़े अच्छे इंटरेस्ट से देख रहे थे कि ये सारे अपने आप ही लड़ रहे हैं, उनको लड़ाना पड़ा ही नहीं। अब यहाँ पे भले हिंदी या हिंदू मुसलमान है तो क्या हुआ है, तो इंडिया के भारतीय ना, लेकिन आपस में एकदम मार पीट लगी हुई है। वो उनका कब्जा कर रहे हैं, वो उनका कब्जा कर रहे हैं, उनके घर में नाटक फैला रहे हैं, इनके घर में नाटक फैला रहे हैं, एकदम से बराबरी का जो एक था युद्ध था वो छिड़ा हुआ था। और इसी में उसी समय जो ब्रिटिश और फ्रेंच कंपनी हमारे इंडिया में आई हुई थी, वो सारे दृश्य को देखते हुए अपने मन रणनीति बनाते हुए इस कर्नाटक के युद्ध में वो धीरे धीरे करके घुसना शुरू कर दी थी, और जिसकी भनक इनको लग नहीं पाई थी। आगे देखते हैं, अब ये सारी कंडीशन जब हुई तो उसका फिर ये एक बहुत बड़ा भव्य युद्ध कह सकते हैं कि युद्ध का अंतोगत्ता भी छोटी मोटी लड़ाई थी, बाद में ये युद्ध बन गया। अब इतनी बात मैंने आपको समझाई कि कर्नाटक का जो ये युद्ध चल रहा है, जो कर्नाटक के युद्ध से आपके टॉपिक के प्रश्न बनेगा वो यही बनेगा कि कर्नाटक का प्रथम युद्ध कब हुआ, कर्नाटक का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ, पर कर्नाटक के प्रथम युद्ध का परिणाम क्या हुआ, कर्नाटक के प्रथम युद्ध का कारण क्या था। तो अभी तक तो मैंने आपके दिमाग में सिर्फ भूमिका बनाई कि ये कर्नाटक के युद्ध शुरू कैसे हुआ। तो ये एक कर से जाकर शुरू हुआ, चौथ नाम का एक कर लगाया गया था, उस कर को धनराशि लेने को कहा गया, धनराशि इनको नहीं मिली और मार काट जो है काटना, एक दूसरे गला काटना, गद्दी पर कब्जा करना, और ये कार्यक्रम चलता चला आया। फिर ये, ये युद्ध का नाम ले लिया जो कि बना कर्नाटक का प्रथम युद्ध। कब हुआ? 1744 से लेकर 1748 तक। क्लियर? यहाँ तक बात समझ में आई? सिंपल सस्ती टिकाऊ बातें मैंने आपको बताई एकदम स्टोरी के रूप में कि क्या क्या कैसे हुआ। नाम सारे नहीं याद रहेंगे, मुझे मालूम है, इतने जो ये, ये अली वो अली सब नाम आप भूल जाएंगे, हमेशा भूल जाते हैं, हम भी पढ़ा रहे हैं अभी दो तीन दिन याद है, नहीं तो हम भी भूल जाएंगे, नहीं लेकिन मोटा मोटा याद है कि, कि वहाँ के नवाब निज़ाम थे, उनके इनके बीच में युद्ध हुआ था। मेन लीडिंग रोल जो वहाँ पर था वो निज़ाम था, निज़ाम शाह था, ठीक है, ध्यान रखना है। मराठा और निज़ाम के बीच में हुआ था, यही इतनी चीज़ याद रखनी है वो भूमिका के तौर पर। फिर ये युद्ध से संबंधित कुछ बातें फिर आपको बनाकर वहाँ पर लिख देना है, ठीक है। चलो और आके देखते हैं क्या है। लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्लास पसंद आएगी। आप डेली रूटीन जब बनाएंगे ना तो आपका एक इंटरेस्ट बनेगा, इंटरेस्ट नहीं है तब तक ये सारी चीज़ें फिर बोरिंग लगने लगेगी, तो आपके अपने इंटरेस्ट को बिल्ड करना पड़ेगा, ठीक है। आ जाओ ऐसे देखो क्या है, 1940 ईस्वी यूरोप में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध में एक और फ्रांस और दूसरी ओर ब्रिटेन था, ठीक है। ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध में एक और फ्रांस था और दूसरी साइड में ब्रिटेन था, अतः दोनों के मध्य यूरोप में युद्ध प्रारंभ हो गया। दोनों के समय उस समय दोनों के बीच में जंग छिड़ गई थी। इस युद्ध के प्रतिक्रिया स्वरूप भारत में भी ब्रिटिश और फ्रेंच कंपनियां परस्पर एक दूसरे के विरुद्ध में क्षेत्र में रण में आ, मतलब ये वहां पर अपने जहां पर इनका निवास स्थान था वहां पर तो लड़ ही रहे थे, हमारे भारत में भी आकर इनका जो रण युद्ध था वो छिड़ गया था। ये यहाँ पर भी आके अपने युद्ध की फैलाई हुई आग से लड़ना शुरू कर दिए थे।
आगे देखिए इसमें क्या है, इस युद्ध के प्रतिक्रिया स्वरूप भारत में भी ये सारा युद्ध मच गया था। फ्रांसीसी ने जलसेना की सहायता से अंग्रेज के मद्रास पर आक्रमण कर उस पर अधिकार कर लिया था, ठीक है। अब जहां इन लोग को जगह मिल रही थी, जहां इन लोग को लग रहा था, ये हर जगह कब्जा करना अपना करना शुरू कर दिया। कुछ नहीं मिल रहा था इनको, जहां मिल रहा है ये वहीं चल रहे हैं। तो इन्होंने वहां पर जो है अपना कब्जा करना शुरू किया। इसी बीच अंग्रेज ने कर्नाटक के नवाब अनरुद्दीन की सहायता की याचना की। अंग्रेजों ने जो कर्नाटक के नवाब उसमें बने हुए थे, उस बच्चे को मार के अनरुद्दीन, उसकी सहायता की उन्होंने याचना की कि हमको हेल्प करिए। इस प्रकार नवाब ने एक सेना मद्रास पर अधिकार करने के लिए भेजी, किंतु फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने इस सेना को 1946 में परास्त कर दिया। लेकिन तब भी फ्रांसीसी की सेना ने, डुप्ले की सेना जो थी वो इतनी पराक्रमी सेना थी, इतनी बड़ी विशाल सेना थी कि उसको उन्होंने हरा दिया। इससे डुप्ले की विजय और राज्य विस्तार की महत्वाकांक्षा और बढ़ गई, क्योंकि डुप्ले की जब विजय हो गई तो फ्रांसीसी का जो रक्ष मतलब सेनापति था वो अब जब तक अब जीता है तो वाहवाही तो होगी, जाहिर सी बात है। उसने मद्रास में लगभग 20 किलोमीटर तक अंग्रेजों को सेंट डेविड दुर्ग पर आक्रमण कर दिया। फिर जब फ्रांसीसी ने क्या किया, डुप्ले की और टीम जब आगे बढ़ी तो ये ले जाकर फिर उसमें जाकर हंगामा मतलब तोड़ फोड़ किए और जाकर जो है आक्रमण की जंग छेड़ दी, किंतु असफल रहे। लेकिन हर जगह इनको सक्सेस नहीं मिली। और तत्पश्चात अंग्रेज ने 1748 में पौंडीचेरी पर आक्रमण करके उसके अधिकार में करना चाहा, अपने अधिकार में उसको लेना चाहा, किंतु वो भी वहाँ पर उनको सफलता नहीं मिली, वो भी वहाँ पर हार गए। और इसी बीच यूरोप में एक सा ला सापल की संधि हो जाने से वहाँ पर अलग अलग पर लड़ाइयाँ हर जगह हो रही थी, उनकी संधि हो जाने से ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध समाप्त हो गया और भारत में भी ब्रिटिश और फ्रांसीसी कंपनी का भी युद्ध वहाँ पर खत्म हुआ तो यहाँ पर भी खत्म हो गया और दोनों के मध्य संधि भी हो गई। इतनी मार काट धाड़ होने के बाद, परास्त होने के बाद, एक बार वो, एक बार ये, एक बार वो, एक बार वो होने के बाद बाद में जाके उन्होंने संधि कर ली, जिसके अनुसार अंग्रेजों को मद्रास पुनः प्राप्त हो गया। और जब ये वहाँ पर युद्ध समाप्त हो गया तो यहाँ पर भी युद्ध खत्म हो गया और बाद में अंग्रेज को जाकर उनका जो मद्रास था, जहाँ पे उन्होंने अपनी कंपनियां को किया वगैरह था, खोला वगैरह था, वो उनको दोबारा से मिल गया। ठीक है, यही सारी चीज़ें हैं जो ये लोग लड़ाई झगड़ा अपना कब्जा लेने के लिए लगाए हुए हैं। जैसे आप देख रहे हो आजकल भी होता है कि अगर थोड़ी सी भी सरकार की गवर्नमेंट की ज़मीन है, अगर इन किसी और व्यक्ति की नहीं है, थोड़ी सी भी है, तो हर एक इंसान जो रोड के किनारे घर लेता है तो उसे दो ईंटा अपना जो है और फैला लेता है, बढ़ जाता है। तो बाद में चल के विवाद होता है, अगर किसी की है तो विवाद होगा, सरकार की है तो कब्जा कर लेते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें दो दो ईंटा बढ़ा लेते हैं तो देखने को मिलता है। तो वैसे है कि जो जीत रहा है वो चाह रहा है कि हम जो हमारे से छोटे हैं उनको हम दबाएंगे, मारेंगे, कब्जा कर लेंगे। तो ये सारा सिलसिला बहुत समय से चलता आ रहा है। आप देख रहे हैं कि हड़प की जो नीति थी वो काफ़ी ज़्यादा फैलती चली आ रही है। अब आइए इनके युद्ध परिणाम की कुछ बातें उन पर चर्चा कर लेते हैं। पहला पॉइंट है कि इस युद्ध में सैनिक अभियान और युद्धों के कारण अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों को समुद्र तट से भीतर लगभग किलोमीटर का क्षेत्र यथेष्ट भौगोलिक ज्ञान प्राप्त हो गया, जिसका लाभ उनके अगले युद्धों में मिला। अब देखो, जब ये युद्ध करते आए थे तो हर जगह तो ये इंडिया में घूम नहीं पाए थे, हर जगह जा नहीं पाए थे, हर जगह की इनको जानकारी नहीं थी, क्योंकि ये समुद्र तट के जितने भी आसपास के लोकल चीज़ें होती थी वहीं तक सीमित थे, वहीं से आते थे, लेते थे, चले जाते थे और वहीं इर्द गिर्द ही रहा कर। लेकिन जब युद्ध इनका होता गया, छिपने के लिए कुछ को जगह किए हैं, सहायता मांगने के लिए गए हैं, आगे बढ़ते गए हैं, तो इनको नई नई जगह की जानकारियाँ भी होती गई, ताकि इनके मन में फिर ये और वैसे लालच तो थे इनके मन में तो था ही कि जितना हम कब्जा कर पाए कर ले, ये लोग मूर्ख हैं। तो इन्होंने जितनी जगहें और एक्सप्लोर की देखी, वो अगले युद्ध के लिए तैयार थे कि हमको यहाँ पर कब्जा करके ये कार्य करना है, जो इनसे छोटी रियासतें या साम्राज्य या राजा वहाँ पर रहा करते थे। दूसरा पॉइंट यहाँ पर क्या है, इस युद्ध से यह स्पष्ट होगा कि यूरोपियन प्रणाली से प्रशिक्षित और छोटी सी सेना भी भारतीय नरेश नरेशों की बड़ी सेना को परास्त कर सकती है। अब देख लीजिए, अब इनके दिमाग में ये भी हो गया था कि किसके पास क्या है और कौन कितना सक्षम है कि किसको कौन हरा सकता है। तो इनके दिमाग में ये प्रणाली, ये स्ट्रेटजी भी होने लगी थी कि ये पावरफुल है, ये इसे टक्कर ले सकता है, हमें इनका दिमाग में ये चीज़ चल रही थी कि हम उसका साथ देंगे। ये दुश्मन दुश्मन को दोस्त करते थे ना, चोर चोर मौसेरे भाई वाला गेम ही बहुत खेला करते थे। तो ये सब परिणाम फिर देखने को मिले, जो कि आगे चल के और युद्ध का कारण, जो अगर, अगर इतनी ही बात सीमित हो गई थी, दोस्ती यारी इनकी हो गई थी, तो कर्नाटक का दूसरा युद्ध का कारण क्या बना होगा अभी पता चलेगा आपको। तीसरा युद्ध भी हुआ, एक ही तीन तीन युद्ध हुआ, आखिर हुआ क्यों? क्योंकि इन लोग के मन में शांति तो थी नहीं, ऊपर ऊपर से दोस्ती किए थे, अंदर अंदर शत्रुता भरी हुई थी, तो उसका परिणाम ये सब देखने को मिला। बहुत अच्छा परिणाम नहीं रहा है, अगर हुआ होता तो आगे युद्ध होता ही नहीं, ये कहानी यही खत्म हो जाती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, अंदर कुछ बाहर कुछ। आगे चलते हैं, इस युद्ध से जल सेना और समुद्री शक्ति का महत्व स्पष्ट हो गया था। जी हाँ, और विजय से उस पक्ष की निश्चिति हो गई थी जैसे समुद्र सामुद्रिक बेड़ा उन्नत है, किसका श्रेष्ठ है, कौन आगे चलेगा, कौन हेल्प करेगा, किसमें क्या क्षमता है, वो सारी चीज़ें क्लियर हो गई थी और सबको सब पता चल रहा था। आगे देखिए, अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों ने अपने व्यापार की उपेक्षा करके अपनी सुरक्षा के लिए सैनिक शक्ति संगठित करने की ओर विशेष ध्यान। अब अभी तो अब यहीं से दिमाग में इनके फितूर घूमने लगा। पहले तो ये बिजनेस करने, मसाला खरीदने और ये करने वो करने आए थे, कच्चा सामान खरीदने आए थे, लेकिन जब इनका युद्ध यहाँ पर भी हुआ, क्योंकि यहाँ पर भी अलग अलग कंपनियाँ, अलग अलग बाहर के लोग आ गए, और जब ये वहाँ पर भी लड़े, यहाँ पर भी लड़े, तो ये सोचे कि वहाँ पर तो इनका पूरा हब है तो सुरक्षा हो सकती, लेकिन यहाँ इनका हब नहीं, सुरक्षा तो चाहिए। तब इन्होंने यहाँ पर भी अपनी सेना टुकड़ी, लोगों को, भारतीयों को अपनी सेना में इन्वॉल्व करना, उनको सिखाना, उनको पैसे के लालच देना, उनको बंदूक वगैरह देना, उनको तोप गोले बम बारूद देना, इसके लुभाने का प्रयास शुरू किया ताकि इनकी सुरक्षा यहाँ जो भारत में आकर यहाँ पर रह रहे जिस कोने में, वहाँ पर भी इनकी एक विशाल टुकड़ी तैयार हो जाए। तो ये इस रणनीति से भी गेम खेलना स्टार्ट कर चुके थे। फ्रांसीसी सत्ता और शक्ति के प्रभुत्व दक्षिण ने दक्षिण के भारतीय राज्यों पर जम पर जम गया था पूरी तरीके से, और भारतीय नरेश अपनी राजनीतिक समस्याओं के समाधान के लिए फ्रांसीसी सहायता प्राप्त करने को भी काफ़ी उत्सुक हो गए कि हम उनकी हेल्प करके आगे देख सकते हैं, बहुत कुछ सीख रहे हैं, हम उनको अपने मिल मिला लेंगे तो हमारी पावर और बढ़ जाएगी।
नेक्स्ट देखिए यहाँ पर दसवां पॉइंट है कि भारतीय राजनीतिक दुर्बलता और अस्त व्यस्तता के खोखलेपन का ज्ञान फ्रांसीसी और अंग्रेज दोनों को हो गया था कि ये लोग सिर्फ बाहर के देखने के राजा राजा हैं, बल्कि नाम राजा नाम के कुछ भी नहीं है। इनके पास ना शक्ति है, ना बुद्धि है, ना विवेक है, ना ही इनके पास राजनीति की सत्ता इतनी ज़्यादा है, ना ही प्रजा की सत्ता इनकी ज़्यादा है, ना ही इनके पास गोला बारूद बम तोप कुछ भी ऐसा सामान साधन नहीं है जिससे ये किसी भीषण युद्ध को या किसी बड़े युद्ध को लड़ सकते हैं। तो जब आपके जैसे देखो फ्रेंड्स, सीधी सी बात है कि अगर आपके घर की कोई अंदर की बात जान लेगा तो वो आपके फिर आपके घर के लोगों को मारना चाहेगा, आपका कोई सामान उसको छीनना चाहेगा, आप कितना पुलिस तक दौड़ोगे। पुलिस के यहाँ सुनवाई बड़े लोगों की होती है, छोटे लोगों की सुनवाई नहीं होती। अभी कानपुर का एक केस है, पूरी डिटेल में नहीं जानती हूँ, कानपुर का एक केस है देहात का। देखिए एक ब्राह्मण परिवार, दलित परिवार को उसकी माँ और बहन को जला, घर में जला दिया गया है और उसके लिए अब पुलिस बोल रही है कि वो लोग खुद बंद कर लिए थे या जो भी रहा उस सीन में, उससे मैं चर्चा नहीं करूँगी फिलहाल के लिए। क्या हुआ मुझे पूरी डिटेल नहीं मालूम है, लेकिन न्यूज़ में आया था जो कि काफ़ी दर्दनीय था कि एक छोटी सी ज़मीन के, अब हो सकता है कि वो परिवार ने कब्जा किया होगा या जैसा भी रहा होगा, तो वही बात है। अब वो लोग याचिका किए थे, सब कुछ किए, लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो दलित परिवार था, कुछ नहीं हो पाया, मतलब गरीब था, नहीं पैसे थे, नहीं लड़ पाया। अभी पावर होता तो लड़ के बताता उन लोगों को। तो यही चीज़ है कि जब आपके घर की कोई बात है, कोई भी अंदरूनी चीज़ें हैं, कोई जान रहा है, कर रहा है, तो वो आप पे कब्जा करना, आपको दबाना, आपको बुचियाना, आपको हेजिटेट करना, ये सब कार्य करना शुरू कर देता है। तो वैसे आपकी ये भी, ये जो अंग्रेज़ थे चालाक तो थे ही, तो आपके जब जान गए कि ये लोग आपस में ही इनमें नहीं पड़ती है, ये लोग आपस में ही लड़ रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ों को लेकर लड़ रहे हैं, गद्दी में बैठना चाह रहे हैं, तो ये एक एक को गद्दी में बैठाने का लालच दे देकर उसको काटते गए। यही इन्होंने किया है और जो कि जो है इंडिया के लोग इसको समझ नहीं पाए, जिसकी वजह से अपने बाप, चाचा, बाप, पोता, जो बेटा सबको काटते चले गए, सिर्फ लालच बस, अपने साम्राज्य को बढ़ाने बस, राजा बनने की भूख बस, अपने अपने को खोते चले गए और ये मजे लूटते गए, जो कि इंडिया वाले समझ नहीं पाए थे उस समय। ठीक है, फिलहाल के लिए जो भी था हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। तो ये सारी बातें हैं जो ये युद्ध रहा, उनके ये परिणाम देखने को मिले। आज की क्लास को मैं यहीं पर करती हूँ ओवर। चौबीस मिनट की लगभग क्लास हो रही है। मैंने आपको आज कर्नाटक के युद्ध की जो बात थी वो यहाँ पर आपसे डिस्कस की कि युद्ध का रीज़न क्या था, उस छोटी सी बात से लेके इतना भीषण युद्ध हुआ और उसके परिणाम क्या-क्या निकले। अगर आप कर्नाटक के प्रथम युद्ध से प्रश्न बनता है तो मुझे उम्मीद है कि आप गलत नहीं करके आएंगे, सभी बच्चे करके आएंगे। अब इन परिणामों को कह सकते हैं कि एक प्रकार से समाप्ति नहीं हुई है, दूसरा भी युद्ध हुआ और तीसरा भी युद्ध हुआ है। तो हम एक क्लास में दूसरे और तीसरे युद्ध के बारे में फुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। जितनी भी चीज़ें इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, सारे टॉपिक्स तो फिलहाल आते नहीं, आपने सिलेबस तो बहुत बार देखा है, तो जो भी चीज़ें आएंगी वो हम बताएंगे। चलिए फ्रेंड्स, टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे तो लिंक आपको मिल जाएगा। नोट संबंधित जानकारी के लिए टेलीग्राम सर से कॉन्टैक्ट करिए और पढ़ना शुरू करिए कि अगर पेपर मई में हो गया, मे बी not sure, अगर हो गया तो अपने लिए प्रिपेयर रहना शुरू करिए। अब इस बात को ध्यान रखिए क्योंकि आगामी में दो हज़ार चौबीस में चुनाव है, तो चुनाव में ही जो होना होगा, इसी में यूपी टेट भी होगा, इसी में सुपर टेट भी होगा। अगर आपका पेपर मई में जल्दी हो गया तो आपका अक्टूबर तक जो है फोर्थ सेमेस्टर हो जाएगा और सुपर टेट का पेपर का दिसंबर तक हुआ तो आप भी बैठ जाओगे। और जिन बच्चों को एक भी बैक नहीं लगी वो बच्चे यूपी टेट निकाल लेंगे, सुपर टेट निकाल लेंगे, तो उनको भी भर्ती में बैठने का एक चांस उनको मिल जाएगा, गवर्नमेंट बैठाएगी ज़रूर। तो ये जल्दी जल्दी मनाइए कि आपका पेपर जल्दी जल्दी हो जाए, ताकि आप जब फोर्थ सेमेस्टर का पेपर दिए रहेंगे, मान लीजिए रिजल्ट नहीं आया है तो आप अपीयरिंग भी डाल के सुपर टेट का फॉर्म भर सकते हैं। तो इसके लिए प्रिपेयर रहिए ताकि हर एक चीज़ अच्छी से जल्दी से हो जाए। पढ़िए फटाफट, ख़त्म करिए पढ़ के, तो वो ज़्यादा अच्छा होगा, आपको एग्जाम के लिए टारगेट एग्जाम उसमें आपकी हेल्प हो जाएगी। आई होप क्लास अच्छी लगी होगी, हमने एक अच्छे मुद्दे पर डिस्कस किया, बात को किया। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon.